Radhe Radhe दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? आपका हमारे इस YouTube channel Gaurav gunjan gopal में हार्दिक स्वागत है। भगवान श्री कृष्ण को अनेक नामों से जाना जाता है। आइए आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि हमारे लड्डू गोपाल जी का नाम laddu gopal क्यों पड़ा। जी हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं इसके बारे में। कहते हैं कि ब्रजभूमि पर एक भक्त कुंभन दास जी रहते थे। उनका एक पुत्र था जिसका नाम था रघुनंदन। उनके पास भगवान की एक प्रतिमा थी जो बांसुरी बजाते हुए थी। वो प्रत्येक समय, हर दिन, हर पल भगवान की सेवा में लीन रहते थे और इसीलिए वे कहीं भी कभी भी आते जाते नहीं थे। कहते हैं कि वे वो सोचते थे कि उनकी सेवा में कोई कमी ना रह जाए, कोई त्रुटि ना आ जाए, इसलिए वे कहीं भी नहीं जाते थे। एक दिन की बात है, उनके पास वृंदावन में कुछ भक्त आए हुए थे और उनसे श्रीमद् भागवत गीता कथा करने के लिए आग्रह करने लगे, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। तो पहले तो उन्होंने मना कर दिया, लेकिन जब बहुत उन लोगों ने बहुत आग्रह किया तो उन्होंने सोचा कि चलो ठीक है, और वे तैयार हो गए। अब उन्होंने तय किया कि वे भगवान की सेवा करेंगे और पूरी तैयारी करके फिर कथा के लिए जाएंगे, जिससे उनका नियम भी नहीं टूटेगा और भक्तों का मान भी रह जाएगा, अर्थात कथा भी हो जाएगी। उन्होंने अपने पुत्र को समझा दिया कि रघुनंदन, मैंने भोग बना दिया है, तुम ठाकुर जी को समय पर भोग लगा देना और बाकी की सेवा मैं आकर करूंगा। अब रघुनंदन ने ठीक वैसा ही किया जैसा कि पिताजी ने कहा था। पिताजी के जाने के बाद रघुनंदन ने भोजन की थाली भगवान जी के आगे रखी और सरल मन से भगवान से आग्रह करने लगा कि हे ठाकुर जी, आइए और भोजन ग्रहण कीजिए। उसे लगा ठाकुर जी स्वयं आकर भोग अपने हाथों से खाएंगे, क्योंकि वह अभी छोटा था, इसलिए उसे लगा। अब वो भगवान जी के आगे खाने की थाली को रखकर उनसे खाने का आग्रह करने लगा। वह बार बार ठाकुर जी से कहने लगा कि हे प्रभु, आइए और हमारे इस भोजन को ग्रहण करिए। बार बार कहने पर जब ठाकुर जी नहीं आए तो वह उसे बहुत दुख हुआ और वह जोर जोर से रोने लगा और रो रो कर पुकारने लगा कि ठाकुर जी आइए और हमारे भोजन को ग्रहण करिए। तब ठाकुर जी एक बालक के रूप में आए और भोग लगाने लगे। तब रघुनंदन भी बहुत प्रसन्न हो गया। अब रात को जब कुंभन दास जी आए तो उन्होंने रघुनंदन से पूछा कि बेटा भोग लगाया था? तब रघुनंदन ने कहा, हाँ जी पिताजी, मैंने ठाकुर जी का भोग ठीक वैसे लगाया जैसे आपने कहा था। तब कुंभन दास जी ने प्रसाद मांगा। इस पर रघुनंदन ने कहा, प्रसाद तो बचा नहीं।
तब कुंभनदास जी सोचने लगे, उन्होंने कहा बचा नहीं। उन्होंने सोचा कि ये तो बालक है, हो सकता है इसे भूख लगी हो और इसी ने खुद ही सारा भोजन खा लिया हो। अब तो ये रोज का नियम हो गया था, रोज कुंभनदास जी भोजन की थाली लगा कर जाते और रघुनंदन रोज भोग लगाते और ठाकुर जी आते और भोजन करके चले जाते। और रात को जब कुंभनदास जी प्रसाद मांगते तो एक ही जवाब मिलता कि सारा भोजन तो ठाकुर जी ने खा लिया, अब कहाँ से मैं आपको प्रसाद ला के दूं। तब एक दिन कुंभनदास जी ने सोचा कि कहीं रघुनंदन हमसे झूठ तो नहीं बोल रहा है। फिर उन्होंने सोचा लेकिन ये ऐसा क्यों करेगा। इसको परखने के लिए उन्होंने एक दिन ऐसा किया कि कुंभनदास जी ने लड्डू की थाली सजाकर रख दी और खुद जाकर छुप गए और ये देखने लगे कि देखें रघुनंदन आज करता क्या है। अब रघुनंदन रोज की तरह ठाकुर जी को पुकारता है, तब ठाकुर जी एक बालक के रूप में प्रकट होकर लड्डू खाने लगते हैं। ये सारी घटना कुंभनदास जी छुप कर देख रहे होते हैं। तब वो रोते हुए दौड़ कर आते हैं और ठाकुर जी के चरणों को पकड़कर विनती करने लगते हैं। उस समय ठाकुर जी के एक हाथ में लड्डू और दूसरे हाथ का लड्डू मुख में जाने की तैयारी में था। जैसे ही कुंभनदास जी सामने आए तो वो जड़ हो गए और तभी से ठाकुर जी का ये स्वरूप Laddu gopal के नाम से जाना जाने लगा। जी हाँ दोस्तों, Laddu gopal जी का नाम इसीलिए Laddu gopal पड़ा। उम्मीद है ये कहानी आपको बहुत पसंद आई होगी। राधे राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा। फिर मिलेंगे। हमारे इस YouTube channel Gaurav Gunjan Gopal को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो राधे राधे की हाजिरी ज़रूर लगाइएगा। राधे राधे दोस्तों, फिर मिलेंगे।